आज हम दांत की केयर कैसी ले, इसमें कुछ बातें ले रहे हैं। खासकर रात को ब्रश करने पे ज़्यादा जोर दें। रात को ब्रश किए बिना सोए नहीं, क्योंकि रात भर में हमारे दांतों में अनाज सड़ता है, जिससे दांत खराब होते हैं। ये पहला पॉइंट। फिर दूसरा पॉइंट, आप सुबह सुबह नीम के पत्ते होते हैं ना, पुराने ज़माने में लोग नीम के लकड़ी से दांतों को घसते थे, वो भी उपाय है। नहीं तो नीम के पत्ते चबाने के दांतों में सुबह सुबह, वो चबा के वो रस को पूरे दांतों में घुमाने का, लार को वो पूरे दांतों में कम से कम पाँच मिनट। पाँच मिनट बहुत समय होता है, घड़ी लगा कर देखोगे तो। ये घुमाने का, उससे भी दांत स्वस्थ रहते हैं। फिर और एक उपाय है, हफ्ते में दो बार आप कर सकते हैं। कटोरी भर पानी लेने का, उसको उसमें दो बार ऐसे फिटकरी घुमा देने की, हल्का सा, और फिर वो पानी को मुंह में लेने का और मुंह में घुमाने का, उसको गटकना नहीं है, मुंह में घुमाने का, इस तरह से पूरे मुंह में घुमाते रहने का। तो दांतों को सफाई होती, दांतों का इन्फेक्शन न होने में उससे और भी दवा का काम करता है वो। और वो फिर ऐसा घुमा के फिर पानी थूक देना है। ये हो गए तुरटी की बात, मतलब फिटकरी, जिसको तुरटी भी कहते हैं मराठी में। फिर तीसरा एक ऑप्शन है, जाम होता है ना, मतलब पेरू, उस जाम के पत्ते जो होते हैं उन पत्तों को अच्छे से चार पानी से धो ले। धो लेने के बाद उन पत्तों को मुंह में कम से कम तीन पत्ते मुंह में ले और उसको चबाए, और चबा चबा के रस तैयार होने के बाद उसको पूरा मुंह में घुमाते रहे पाँच एक मिनट। और वो पूरा पूरा अगर आपने घुमाया मुंह में, उसको पूरा घुमाने के बाद दांतों को उसका पूरा रस मिलने के बाद वो पत्ते समेत, वो जो तैयार हुआ है रस और पत्ते समेत, वो निगल ले पेट में।
उसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं, क्योंकि यह फल हम खाते हैं, जो भी फल हम खाते हैं ना, उसके पत्ते खाने से हमें स्वास्थ्य मिलता, उससे हमें कोई भी उसका साइड इफेक्ट नहीं होता है, क्योंकि ये परमात्मा ने, निसर्ग ने, नेचर ने दी हुई बातें हैं। तो ये पत्तों का उपयोग आप अगर करते हैं तो इससे भी दांत स्वस्थ रहते हैं।